इससे कोई फरक नहीं पड़ता आप अमीर हैं या गरीब अगर आप कंसर्टन्स की एफीस अफोर्ड नहीं कर सकते या आप पे नहीं करना चाहते पैसे बचाना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे मुफ्त में फाइल बन सकते हैं, रिटर्न फ साल अपनी रिटर्न मुफ्त में इनसे फाइल करवा सकते हैं, और बिल्कुल भी ये नहीं समझेगा कि ये अगर सर्विस फ्री है तो ये बेकार होगी, बलके ये एफ़ियार के एप्रूफ करसल्टन्ट हैं, जिसका मतलब ये है कि आपको इनसे ऑथेंटिक और अच्छी सर सर्विस प्रूइड करता हूँ, मेरी लॉफरम है जो ये सर्विस फ्रूइड करती है, तो मैं क्यों किसी और को रैक्मेंट परिया हूँ, क्या मैं काम बंद करने लगा हूँ, या मैं ऐसा करके बेवकूफी कर रहा हूँ, तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है, मेरा ये बिर Immediates ह कि जितनी आप दूसरों के लिए असानिया पैदा करते हैं अगर आपको मेरी इस बात पर ये कहीं ना आए तो आप मेरे चैनल पर जाके तमाम वीडियोज देख सकते हैं जिसमें मैंने हर चीज खुल के बताई है कुछ ने चुपाया अगर फाइलर बनना हो, रिटन फाइल करवानी हो या पासवर डिकवर करवाना हो इवन के कमपनी रिजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर मैंने वीडियो में तफसील से बियान करके आप लोगों के साथ शेयर किया है मैं जितना ज्यादा नौलिज आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ मेरे रिज्क में इजाफा होता है, अलहम्दुल्ला मैं ये समझता हूँ कि वो लोग बेवकूफ हैं जो दूसरों के साथ शेयर नहीं करते वो ये समझते हैं कि हम ये चीज किसे दूसरे को बता देंगे तो हमारा काम बंद हो जागा, ऐसा बिलकुल भी नहीं है वो एक दफ़ा मेरे इस मशवरे पे अमल करके देखें अपने नौलिज को बांटें, दूसरों के लिए असानिया पैदा करें तो उनके लिए भी डेफिनिटली बहुत ज़्यदा असानिया पैदा होंगी फ्री सर्विसिज लेने के लिए आपने करना ये है कि आपने FBR के ओफिस चले जाना है FBR ने रिजिनल और डिस्टिक लेवल पे अपने ओफिस बना रखे हैं आपका करीब भी FBR ओफिस कौन सा बनता है उसको आप इजिली गूगल करके साइच कर सकते हैं ये आपको कुछ इस तरह का शो होगा कहीं जगा पे ये आपको RTO यानि के रिजिनल टेक्स ओफिस के नाम से शो होगा तो कहीं पे आपको FBR ओफिस के नाम से लिखा नजर आएगा ये बात तो आपको जरूर मालूम होगी कि FBR ने ये ओफिस टेक्स कॉलेक्ट करने के लिए बनाए हैं जिनका मकसद आपसे टेक्स हासिल करना है लेकिन इस बात का आपको बिल्कुल भी नहीं पता होगा और नहीं ये बात कोई भी कंसर्टन किसी को बताता है वो ये कि इन ओफिस में FBR ने आपकी खिदमत के लिए अपने नमाइंदे बठा रखे हैं जिनको ये जिम्यदारी दी है कि वो आपको सर्विसिस फ्राम करें जिसकी फी वो आपसे नहीं बलके FBR से तनक्वा लेते हैं आपको कैसे पता चलेगा कि FBR में किस जगा पे ये नमाइंदे बैठे होते हैं इसके लिए जब आपने FBR के ओफिस में जाना है तो वहाँ पे Help Desk बना होगा उनके पास आपने चले जाना है उनको आपने अपना काम बता देना है Means कि आपने Filer होना है या Return फाइल करवानी है या Password Recovery करवानी है या कोई भी आपका अकाउंट से Related Issue है उसको हल करवाना है जिसकी सर्विस उन्होंने आपको मुफ्ट में फराम कर देनी है जो जरूरी डॉक्मेंट्स आपने साथ लेके जाने है वो मैं यहाँ पे बता देता हूँ ताके आपको दुबारा चकर न लगाना पड़े सबसे पहले आपका CNIC ओरीजिनल होना चाहिए आपके पास और उसकी दो अदद कॉपिस भी करवा के लेके जानी है साथ ताके वहाँ पे आपको अगर कॉपी देनी पड़े तो वहाँ पे आसपास कोई भी फोटो स्टेट या कॉपी वाली मशीन ना मिले तो आपके पास और लेडी मुझूद होने चाहिए इसके लवाँ आपका मुबाइल नंबर जो आपके नाम पे रिजिस्टर्ट हो आपके मुबाइल में वो एक्टिव होना चाहिए क्योंकि उस पे कोड आता है उस कोड के तुरू आपकी रिजिस्टर्शन होती है लवा और जो relevant documents आपने लेके जाने है जो आपके पास जरूर होने चाहिए वो person आप से वो तलब कर सकते हैं क्योंकि ये अब आपको पता है कि आपका काम किस नौईयत का होगा तो उसके मताबिक वो आपसे documents मांगेगे तो ये relevant documents आप जरूर साथ लेके जाएं बाकी जो relevant documents है उनको आप ये वीडियो देके जान सकते हैं इस वीडियो का link मैं description में डाल दूँगा जैसा कि आप लोगों को मलूम है कि अगर किसी चीज के फाइदे होते हैं तो उसके नुकसानात भी जरूर होते हैं और अगर आपको कुई चीज फ्री में मिल रही हो तो उसके कुछ drawbacks भी होते हैं कुछ ऐसी उसकी कीमत होती है जो आप payer कर रहे होते हैं बजाबर तो वो पैसों की शकल में भी हो सकती हैं और पैसों के बगैर भी तो इसमें भी कुछ ऐसे drawbacks, कुछ ऐसे नुकसानात होने का ख़द्शा है जिनका आपको जरूर मालूम होना चाहिए आपको अगर इन चीजों का पता होगा तो तब ही आप अपने आपको उन नुकसानात से, उन drawbacks से सेव रख सकेंगे वो ये कि इसमें कोई शक नहीं है कि वो नुमाइंदे FBR की तरफ से अपॉइंट किये गए हैं लेकिन FBR भी दूसरे सरकारी इदारों की तरह एक इदारा ही है, इसमें भी दूसरे इदारों की तरह कुछ लोग करप्ट हो सकते हैं या वो इस पोस्ट के एहल नहीं थे, किसी भी तरीका से इस पोस्ट पे आके बैट गए हैं अगर असान लफसों में आपको बताओं, तो जैसा मैं नीम हकीम का आपको बताता हूँ, आप इसकी मिसाल ऐसे ही लीजिए तो वो परसन भी एक नीम हकीम हो सकता है, इन जनरल तो नहीं लेकिन उन में से कोई परसन हो सकता है तो इस बात को आपने मेक शूर करना है कि जिस परसन से आप सर्विस ले रहे हैं, जिससे आप काम करवा रहे हैं क्या वो इस caliber का बंदा है कि वो आपका काम कर सके क्या वो अपने काम का माहिर है, expert है या नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना कि सिर्फ मेरे कहने पे आपने उनसे अपना काम करवा लेना है बलके आपने खुद अपने mind से उनको परखना है और जब तक आपको complete satisfaction नहीं हो जाती तब तक आपने उनसे काम नहीं करवाना अगर आप उनसे filer बनने गए हैं और filer के मतालिक information लेना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि कौन सी ऐसी पांच बढ़ीं कलती हैं जिनसे आपने बचना है ये जानने के लिए आप ये वरी वीडियो ज़रूर देखें इससे आपको काफी help मिलेगी फाइरल होते हुए अपने आपको ज्यादा से ज्यादा नुक्सान से बचाने की थैंक्स फूर वाचिंग, सी इन दे नेक्स वीडियो, अलाफिस